नमस्कार सर, मैं यहाँ पे मेरी छोटी सिस्टर की बेटी Maisha के लिए आया हूँ, जो पैदा होने के साथ ही एक बहुत बड़ी तकलीफ़ में थी, जिसमें उसका तालू जो पैदा होने के वक्त ही नहीं था। उस तालू से उस बच्ची को बोलने में बहुत तकलीफ़ आती थी और डॉक्टर साहब ने जब उसको जनाना हॉस्पिटल में पैदा हुई थी वो, वैसे वो Ajmer से बिलोंग करती है, तो डॉक्टर साहब ने कहा कि इसको आप ऑपरेट कराना पड़ेगा और बहुत तकलीफ़ होगी इसको, आगे चल के हो सकता है कि बच्ची बोल भी नहीं पाए। बहरहाल फिर हम, मेरी बहन बहुत रोई, मुझसे भी कांटेक्ट करा, तो जब मैंने पता करा तो मुझे ये पता पड़ा कि Abhishek Hospital जो एमडी रोड पे है Jaipur में, जहाँ मैं बैठा हूँ, इसमें ऑपरेशन होते हैं बच्चों के और बिल्कुल फ्री होते हैं। मुझे यकीन तो नहीं हुआ एक बार, लेकिन फिर मैंने पता किया, मैं आया यहाँ पे तो मुझे बोला भी गया कि नहीं आप बच्चे को ले आइए, आपका एक रुपया भी नहीं लगेगा और इलाज फ्री होगा। फिर मैं बच्ची को लेकर आया यहाँ पे, इलाज कराया, इसके मम्मी पापा भी आए। हमने इसका फ़र्स्ट ऑपरेशन जब ये बच्ची हमारी छः महीने की थी, हमने जब ही करवा लिया। उसके बाद फिर डॉक्टर साहब ने काफ़ी अच्छा ऑपरेशन हुआ इसका, टाइम लगा, लेकिन बच्ची बहुत बहुत ही अच्छी हेल्दी हो गई और ठीक हो गई। बोलने में थोड़ी बहुत तकलीफ़ थी जो होनी थी, नेचुरल था। उसके बाद अब बच्ची तीन साल की हो गई है। डॉक्टर साहब ने टाइम दिया था कि तीन साल बाद आप फिर आइएगा। हम आज फिर आ गए। डॉक्टर साहब ने उसकी तमाम जांचें वगैरह कर दी, R T P C R भी हुआ। फिर उसके बाद आज उसका ऑपरेशन हो गया, आधा घंटा लगा सिर्फ। बच्ची she is very fine और अब बिल्कुल ठीक है और पैसा हमारा आज भी नहीं लगा। सबसे अच्छी बात हुई इस हॉस्पिटल की मुझे यही लगी, इस महंगाई के दौर में यहाँ पैसा नहीं लगता है, क्योंकि आप जानते हैं आजकल तो हॉस्पिटल्स के अंदर बिना पैसे के कुछ काम होता ही नहीं है। मैं खुद मेडिकल लाइन से हूँ, ब्लड सैंपल कलेक्शन का मेरा काम है थायरो केयर के लिए, तो इसलिए मैं समझता हूँ कि इस महंगाई के दौर के अंदर इस हॉस्पिटल में जो फैसिलिटी है, क्योंकि एक थ्री स्टार हॉस्पिटल बिल्कुल पॉश Location के अंदर, वहाँ पे ये सब फ्री में बहुत अच्छी बात है। हॉस्पिटल का स्टाफ वेरी गुड, इनकी ये नर्स हैं शाइस्ता जी, और एक रात को भी आती हैं, वो भी बहुत अच्छे हैं, सब तारीफ़ कर रहे हैं, मेरी मम्मी वगैरह ने सबने बहुत अच्छा तारीफ़ करी हॉस्पिटल के। मैं भी आज देखता ही रह गया, मतलब कि इतना अच्छा बढ़िया हॉस्पिटल, काफ़ी बच्चे यहाँ पे मतलब इलाज पा रहे हैं, बहुत अच्छा रहा। Thank you.